Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी लाल मिर्च का अचार। बहुत ही आसान से तरीके से बिना धूप के भी आप इसको बना के सालों भर इसको खा सकते हैं। ऐसा अचार हम बनाएंगे। ये यूपी बिहार में बहुत ही फेमस है, ऐसे सभी जगह लोग इसको पसंद करते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। बेल आइकन भी दबा दें जिससे आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अचार बनाने के लिए मैंने कुछ मसाले ले लिए जिसमें 100 ग्राम सरसों है, काली वाली सरसों, आप चाहे तो पीला सरसों भी ले सकते हैं। 50 ग्राम मेथी है, 50 ग्राम सौंफ और मैंने 2 चम्मच कलौंजी और 1 चम्मच अजवाइन लिया है। ये कुछ मसाले मैंने लिए जो 1 किलो लाल मिर्चा लिया उसके अनुसार लिया है। एक कढ़ाई ले लेते हैं, इसको गर्म होने देते हैं। इसके बाद हम सारे मसाले रख लेंगे। 1 किलो मिर्चा के अनुसार मैंने ये सारे मसाले रखे हैं। अगर आप ज़्यादा बनाते तो आप इसकी क्वांटिटी डबल कर दीजिए। सरसों मैंने यहाँ नहीं रखा है, बाकी मसाले को हम थोड़ा देर भून लेंगे। तो देखिए थोड़ी देर में ही रोस्ट हो गया है। जब ये इस तरह से रोस्ट हो जाएगा तब हम इसमें राई मिलाएंगे, क्योंकि धूप अगर सर्दियों का समय है, धूप नहीं अच्छे से आता है तो राई भी भून लेना सही रहता है, अचार कभी ख़राब नहीं होगा। तो राई भी रख के हम इसको थोड़ी देर भून लेते हैं। काली सरसों हमने यूज किया, इसको राई भी बोलते हैं, इसलिए मैंने राई बोला है। सबको लगभग 2 मिनट ही भुने, ज़्यादा देर नहीं भुनने की ज़रूरत है। गैस को बंद कर देते हैं और इसको प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना होता है। तो ठंडा हो जाएगा तो आसानी से ग्राइंड हो जाएगा। फिर से हम उसी कढ़ाई में 500 एम एल सरसों का तेल ले लिया है। इसको हम गर्म होने देंगे जिससे इसका कच्चापन दूर हो जाएगा। ज़्यादा देर नहीं, लगभग 4 से 5 मिनट आप इसको गर्म करके गैस को बंद कर देते हैं। 4 से 5 मिनट हो गया और ठंडा होने देते हैं। तब तक हम लाल मिर्च का डंठल अब काट के इसको तैयार करते हैं अचार के लिए। इसका डंठल हटा दीजिए। आप चाहे तो इसको पूरा भी बना सकते हैं या आधा आधा कट करके भी बना सकते हैं। मैं पूरा पहले बता रही हूँ। देखिए इस तरह से आप चीरा लगा लीजिए और इसके अंदर का जो बीज है उस सबको हम निकाल लेंगे। ऐसे इस बीज को हमें बाद में मिलाना ही होता है, लेकिन फिर भी हम निकाल के मसाले के साथ इसको मिक्स करके भरेंगे। तो देखिए चम्मच की सहायता से आप निकाल लीजिए सभी को। मैंने 1 किलो लाल मिर्च लिया था, इसको मैंने धो के फैन में सुखा लिया है। अगर धूप है तो आप धूप में भी सुखा सकते हैं, लेकिन अभी के समय धूप कभी-कभी आती है तो बिना धूप के भी आप इस तरह से फैन में सुखा लीजिए। और देखिए अब अच्छे से मैंने इसको खाली कर लिया है। अब बीच से भी काट के हम बनाएंगे। कुछ मिर्चा को हम बीच से काट के इस तरह से चाकू या चम्मच ले लीजिए, इससे आसानी से निकल जाता है। इसका बीज भी निकाल लेंगे। आपको जैसा पसंद है, आप अगर चाहते हैं पूरा मिर्च का एक अचार बनाए तो आप पूरा को बीच से चीरा लगा के बना लीजिए, नहीं तो आप इस तरह से आधा कटिंग करके भी इसका बीज निकाल के अचार बना सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से हम सबको निकाल लेंगे।
बहुत ही आसानी से निकल जाता है। अगर कुछ बच जाता है तो कोई बात नहीं, ऐसे ही रहने दे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कुछ मिर्ची को मैं आधा कट करके बना रही हूँ और कुछ को मैं ऐसे ही रहने देती हूँ। आप भी ऐसे ही करें। देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाता है। सभी मिर्ची को ऐसे ही काट के बीज निकाल के तैयार कर लेते हैं। जब भी आप अचार बनाने के लिए मिर्ची ले तो एकदम फ्रेश ले, बिना दाग धब्बों के ले। थोड़ा सा भी अगर ख़राब रहेगा तो वो अचार को ख़राब कर देता है, तो एकदम फ्रेश ही ले। तो ये देखिए मैं सभी मिर्ची को तैयार कर ली हूँ। इस तरह से बीज से ज़्यादा काट के मैंने बनाया है, जो पूरा पूरा है। अभी हम इसमें स्टफिंग करेंगे और इसका जो बीज है वो एक अलग बर्तन में हम रख लिए, इसमें हम कुछ मसाले मिलाएंगे। अब हम भुना मसाला ले लेते हैं, जो भून के हमने रखा था वो ठंडा हो गया है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। एक मिक्सी ग्राइंडर ले लीजिए और इसमें सारे मसाले रख लीजिए। इस तरह से रखिए, बहुत ही जल्दी रखा जाएगा। थोड़ा सा दरदरा ही हमें पीसना है, तो भून के हम पीसते हैं तो अच्छा से पीसा जाता है। तो ये देखिए मैंने मसाले को पीस लिया है, थोड़ा दरदरा ही है। आप भी इसी तरह से पीसे, एकदम बारीक पाउडर की तरह ना बनाएं। अब हमने जो बीज निकाल के रखा था उसमें ये मसाला मिला देंगे। सभी मसाले को आप रख लीजिए और बाकी कुछ और मसाले जिसको हम मिक्स करेंगे। अब अब हमने दो चम्मच हल्दी लिया है। मैं सारा मसाला एक किलो लाल मिर्ची के अनुसार बता रही हूँ। आप इसी रेशियो को फॉलो करेंगे तो आपका बिल्कुल ही मसाला बर्बाद नहीं होगा और ना ही तो कमेगा। मैंने 100 ग्राम लाल मिर्च लिया है, जिसमें मैंने दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है। बाकी जो हम नॉर्मल मिर्ची यूज करते हैं वो मिर्ची पाउडर है। और 100 ग्राम हमने नमक भी ले लिया है। अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा रखते हैं क्योंकि अचार ख़राब ना हो, तो हमने 100 ग्राम नमक भी ले लिया है। और मैंने 50 ग्राम धनिया पाउडर भी लिया है और 50 ग्राम मैं इसमें आमचूर पाउडर का यूज कर रही हूँ। कोई भी मसाले ले तो आप एकदम फ्रेश पैकेट से यूज करें तो अचार नहीं ख़राब होता है। जैसे हम पहले से बनाते हैं तो वो अचार उस मसाले का ख़राब होने का डर रहता है। तो आप हर मसाला का पाउडर जो भी आप यूज करें एकदम फ्रेश पाउडर का पैकेट लें। अब इसमें मैं दो चम्मच सरसों का तेल मिला देती हूँ, क्योंकि ये मसाले को हमें स्टफिंग करना है। तो तेल लगाने से ये अच्छे से पाउडर के फॉर्म में नहीं रहेगा, थोड़ा मिल सा जाएगा, तो स्टफिंग करने में बहुत ही आसानी होगी। हाथ से इस तरह से मिलाइए और जो मिर्ची का बीज हमने रखा था उसको भी तोड़ लेंगे। जो बड़ा है उसको भी तोड़ के इसमें हम मिलाते जाएंगे। सारे मसाले को आप इसी तरह से चेक करते रहिए कि कहीं पे कोई बड़ा मिर्चा रह गया है, उसको तोड़ के मिक्स कर लीजिए। सभी को मिक्स करने के बाद हम लाल मिर्च भी ले लेते हैं और इसमें से एक मिर्ची लेके मैं इसमें स्टफिंग करूंगी। आप इसको उंगली से दबाते हुए स्टफिंग करें, जैसे कहीं पे मसाला खाली ना रह जाए। इस तरह से दबाते हुए और फिर दोनों तरफ से आप दबा दीजिए। आपको ये लगेगा कि इस तरह से मसाला बिखर जाएगा, ऐसा नहीं होता है। इसीलिए हम तेल का यूज करते हैं मसाले में। मसाले में अगर तेल मिला देते हैं तो ये मसाला जब हम स्टफिंग करते तो बिल्कुल ही नहीं फैलता है। आप इस तरह से सबको उंगली की सहायता से दबाते हुए स्टफिंग कर लें।
बहुत ही जल्दी स्टफिंग हो जाता है, ऐसा कोई आपको भारी का काम नहीं लगेगा कि बहुत है। अगर मसाला ड्राई लगे तो आप बीच में एक चम्मच सरसों का तेल और मिला लीजिए, मैंने भी मिला लिया है। इस तरह से जो हमने आधा काट के रखा था उसमें बीच में इस तरह से उंगली से दबाते हुए भर लेंगे, क्योंकि इसका उस साइड से ओपन रहता है तो निकलने का डर रहता है, तो ऐसे नहीं, इस तरह से दबाइए। और ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से ये भी स्टफ़ हो गया है। मैंने एकदम परफेक्ट रेशियो से लिया है तो मसाले भी हमारे ख़त्म हो रहे हैं। थोड़ा सा और बचा है उसको भी भर लेते हैं। सभी मसाले अगर बराबर लेते हैं तो मसाला ज़्यादा बचता नहीं है। देखिए थोड़ा सा मेरा भी बच गया है, तो हम इसको जो बचे हुए अचार थे जिसमें कम था उसमें भर दे रहे हैं। अगर आपका इससे ज़्यादा मसाला बच जाता है तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। जब आप बॉटल में डालें अचार को तो जो बचा हुआ मसाला है उसको डाल देंगे, कोई परेशानी नहीं होती है कि मैं उसको कहाँ यूज करूँ। तो देखिए ख़त्म हो गया है। इस तरह से मैंने सभी को स्टफिंग भी कर लिया है। अब इसको हम अच्छे से तेल में डुबोएंगे। तो हमने जो बचा हुआ तेल था सरसों का वो हम ले लिए, इसमें हम अचार को डिप करके निकालेंगे। तेल में डिप करने से अचार बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। आप सोचोगे इसका मसाला कहीं तेल में निकल जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। देखिए अगर थोड़ा बहुत निकल भी जाता है तो कोई बात नहीं, आप जब डब्बे में डालें तो इस तेल को यूज कर लीजिए, तो अच्छे से स्टोर भी हो जाएगा। और तेल के भर के अगर हम रखते हैं तो अचार बहुत ही जल्दी सॉफ्ट भी हो जाती है। इसी तरह से हम सारे अचार को तेल में डुबो के निकाल लेते हैं। तो ये देखिए मैंने सभी तेल में डुबो के निकाल लिया है, है ना। बहुत ही अच्छा, बहुत ही आसान सा तरीका है। आप इसको बना के रख लीजिए। आप चाहे धूप अगर आती है तो एक दिन या दो दिन धूप में रख सकते हैं, नहीं तो आप इसको डब्बे में रख के रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी कि हाँ मेरा अचार खराब होगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। डब्बे में अचार के साथ तेल आप ज़रूर रखिए, इससे अचार बहुत दिन तक सुरक्षित रहता है। अगर ये तरीका आपको पसंद आया अचार बनाने का तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे, बेल आइकन भी दबा दे। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।